तो बच्चों, आज हमने चैप्टर को पढ़ा है। अब हम इसमें कुछ एक्सरसाइज करते हैं। मैं आपको बताती हूँ और आपको वैसे ही करना है। बच्चों, यहाँ पर देखिए आपकी बुक में दिया गया है, बूझो तो जाने। अब हमको इसको पढ़ के ये पता लगाना है कि इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, पढ़ते हैं। नंबर वन, एक थाल मोतियों से भरा, सबके सिर पर उल्टा धरा। अब जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, इसका आंसर होगा आसमान। आसमान में बहुत सारे स्टार्स होते हैं ना, वो सब क्या है? मोती हैं। और हमको जब हम नीचे से देखते हैं तो ऐसे ही दिखाई देता है ना कि ऊपर एक प्लेट में बहुत सारे स्टार्स होते हैं ना, मोती जैसे। सेकंड पढ़ती हूँ मैं। मैं जंगल का राजा हूँ, खूब दहाड़ लगाता हूँ। अब तो ये तो आपको पता ही है, who is the king of jungle? शेर। थर्ड वाला देखते हैं। उछलूं कूदूं दौड़ लगाऊं, दौड़ में जीत मैं जाऊं। अब बताइए कौन है जो बहुत तेज तेज दौड़ लगाता है और जीत भी जाता है? मैं बताऊं? वो होता है डियर, मीन्स हिरन। फोर्थ वाला पढ़ते हैं। मोटा काला मैं हूँ थुल थुल, झूम झूम कर चलता हिलडुल। अब ये कौन हो सकता है? मोटा और काला कौन होता है? हाथी। और झूम झूम के भी चलता है। तो ये आपको आज बूझो तो जाने करना है अपनी कॉपी में। उसके बाद इस चैप्टर के नए शब्द भी करने हैं। मैं एक बार पढ़ देती हूँ। नंबर वन चूजा, नंबर टू खरगोश, नंबर थ्री मित्र, नंबर फोर लोमड़ी, नंबर फाइव टुकड़ा, नंबर सिक्स पशु, नंबर सेवन डांटते, नंबर एट चौकर एंड नंबर नाइन मुँह। तो बच्चों, ये आपको नए शब्द हैं ना, ये अपनी कॉपी में नोट करने हैं। Okay, thank you.